So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Xiaomi के स्मार्टफोन यूजर्स के बारे में जिनकों की MIUI 13 का वेट है जी हाँ दोस्तों आप सबको पता है कि इस साल आपको MIUI 13 का अपडेट अपने स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा और अब guys, यहाँ पर इस अपडेट से जुड़ी ही काफी important information हमारे सामने आई है तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि MIUI 13 आपको कब तक देखने को मिलेगा क्या है इसकी launch date और इसके लावा कौन-कौन से स्मार्टफोन है जिनकों कि ये मिलने वाला है तो स्वागत आप सबका हमारे चैनल पर जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक जुड़े रहें और दोस्तो चैनल पर पहली बार आएं तो subscribe कर लीजिए ताकि आपको ऐसी tech वीडियो मिलती रहें तो दोस्तो फिलाल आप सबको पता है कि MIUI 12.5 का update काफी सारे customers को मिल चुका है वहीं पर काफी सारे ऐसे smartphone है जिनकों कि ये update मिलना अभी बागी है लेकिन यहाँ पर अब leaks सामने आने लग गए है MIUI 13 update के बारे में कि कभी ये launch होगा और कौन-कौन से smartphones को ये मिलेगा जी हाँ दोस्तो रिपोर्ट्स के मुताबिक यहाँ पर आपको ये update देखने को मिलेगा 25 जून को यानि कि 25 जून को ये officially announce हो जाएगा company की तरफ से उसके बाद ये धिरे-धिरे कुछ smartphones को मिलेगा और आप सबको पता है कि अलग-लग batch में अलग-लग smartphones को ये मिलता है तो वैसे तो दोस्तो अभी time लगेगा आपको 3-4 महिने अगर MIUI 13 update की हम बात करते हैं लेकिन अगले महिने ये official हो जाएगा company की तरफ से तो ये काफी अच्छी information है लेकिन वहीं पे इसके साथ में एक bad news भी है काफी सारे users के लिए कि यहाँ पे कई ऐसे smartphone है जिनको की अपडेट नहीं मिलेगा पहले ऐसे policy थी दोस्तो Xiaomi की की 4 साल तक MIUI के update आपको provide करवाते थे लेकिन अगर MIUI 13 की यहाँ पे हम बात करें तो काफी selected ऐसे smartphone है जिनको की अपडेट मिलने वाला है अगर reports की मानें तो यह update उन smartphones को नहीं मिलेगा जो की 2019 से पहले के हैं जी हाँ दोस्तो यानि की 2019, 2020 और 2021 इन 3 सालों के जो smartphones हैं उनको ही यह update देखने को मिलेगा अगर दोस्तो ऐसा होता है अगर यह reports सच है तो यहाँ पे काफी सारे ऐसे smartphone users हैं जो की disappoint होंगे इस चीज से क्योंकि अगर 2019 से पहले की smartphones की हम बात करते हैं तो काफी famous इसमें smartphones हैं जिसमें चाहें हम बात करें Xiaomi Mi 9 Series की, Redmi Note 8 Series की या फिर Redmi 8 Series की तो यह ऐसे smartphones हैं जिनकों की काफी मुश्किल है की MIUI 13 का update मिले वहीं पर 2019 के बाद के जो smartphones हैं उन सभी smartphones की update देखने को मिल जाएगा इसमें चाहें हम बात करें Redmi के smartphones की, Poco smartphones की या फिर Xiaomi के बाकी smartphones की आप ये complete list देख सकते हैं दोस्तों की ये वो smartphones हैं जिनकों की ये update देखने को मिलेगा अगर हम बात करते हैं कुछ changes की कि क्या-क्या features MIUI 13 के साथ में आपको मिलेंगे तो फिलाल कुछ confirm तो ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन leaks के recording यहाँ पे आपको एक नया user interface देखने को मिलेगा और company ने यहाँ पे काफी सारे changes इसके user interface में किये हैं वहीं पे इसकी animations को optimize किया जाएगा, काफी सारी नई themes और wallpapers आपको देखने को मिल जाएगे और कई सारे improvement यहाँ पे इसकी privacy और security में भी होने वाले हैं तो overall जैसे हर update के साथ में आपको इन चीजों में improvement देखने को मिलते हैं MIUI 13 के साथ में भी यह सब आपको देखने को मिलेगा लेकिन यह काफी disappointment है दोस्तों काफी सारे users के लिए कि 2019 से पहले के smartphones को यह नहीं मिलेगा इसमें mainly दोस्तों Redmi Note 8 series काफी successful रही थी और काफी सारे ऐसे users हैं जो कि इन smartphones को फिलाल use कर रहे हैं तो काफी मुश्किल है इन smartphones को यह update मिलना इसके बाद के जितने भी smartphones हैं उनको यह update मिल जाएगा बाकी अगले महिने 25th June को जब इसकी announcement होगी उसके बाद कुछ confirm हो पाएगा कि क्या यह सबी news सच हैं या फिर इसमें कुछ changes होंगे जैसे इसके बारे में और information आएगी आपको वीडियो मिल जाएगी तो आप उसके लिए चैनल को subscribe कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो like कर दीजिए चैनल पे पहले बार आएए तो subscribe कीजिए मैं मिलता हूँ आपको next वीडियो में तब तक के लिए goodbye have a nice day